Hello friends, मैं हूं Jyoti Singh और आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल KEVA Success Path पर बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम नई शिक्षा नीति के ऊपर बात करेंगे कि नई शिक्षा नीति में शिक्षा के शिक्षा में क्या क्या बड़े बदलाव हुए हैं, तो पूरी डिटेल में आप देखने वाले हैं। आप सभी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। ये न्यूज़ हम देखिए एनडीटीवी की वेबसाइट पर देख रहे हैं। यहाँ पर पूरी डिटेल में हम देखने वाले हैं। आप सभी के यहाँ कोई ना कोई स्टूडेंट किसी क्लास में पढ़ रहे होंगे, तो सबके लिए जानना ये जरूरी है कि नई शिक्षा नीति में क्या क्या बड़े बदलाव हुए हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि नई शिक्षा नीति को मंजूरी मिल गई है। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने बताया कि कैबिनेट बैठक में आज नई शिक्षा नीति को मंजूरी दी गई है और इसमें जो बड़े बदलाव हुए हैं सभी को हम डिटेल में देखने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए, नई शिक्षा नीति को मंजूरी मिल गई है। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने बताया कि कैबिनेट बैठक में आज नई शिक्षा नीति को मंजूरी दी गई है। उन्होंने बताया कि चौंतीस साल से शिक्षा नीति में परिवर्तन नहीं हुआ था, इसलिए यह बेहद महत्वपूर्ण है। इसके बाद बाकायदा प्रेजेंटेशन देकर नई शिक्षा नीति के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई है। इस दौरान केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक भी मौजूद रहे। शिक्षा नीति में जो बदलाव किए गए हैं उनकी जानकारी दी गई है। नई शिक्षा नीति में स्कूल एजुकेशन से लेकर हायर एजुकेशन तक कई बड़े बदलाव किए गए हैं। हायर एजुकेशन के लिए सिंगल रेगुलेटर रहेगा। लॉ और मेडिकल एजुकेशन को छोड़कर सभी के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। उच्च शिक्षा में 2035 तक 50 फीसदी जी ई आर पहुंचने का लक्ष्य है। नेक्स्ट देखते हैं, मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम लागू किया है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि यदि पहले जो आप पढ़ाई करते थे तो तीन साल या चार साल का ग्रेजुएशन करते थे, तो उसमें आप यदि दो साल पढ़ के और तीसरे साल में अगर किसी कारणवश एग्जाम नहीं दे पा रहे तो आपकी पूरी पढ़ाई बेकार चली जाती थी। लेकिन मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम में ऐसा नहीं है। आगे देखिए डिटेल में देखते हैं। आज की व्यवस्था में अगर चार साल इंजीनियरिंग पढ़ने या छः सेमेस्टर पढ़ने के बाद किसी कारणवश आगे नहीं पढ़ पाते हैं तो कोई उपाय नहीं होता। लेकिन मल्टीपल एंट्री और एग्जिट सिस्टम में एक साल के बाद सर्टिफिकेट, दो साल के बाद डिप्लोमा और तीन से चार साल के बाद डिग्री मिल जाएगी। स्टूडेंट के हित में यह एक बड़ा फैसला है, बहुत बड़ा फैसला है। इसके बारे में हम डिटेल में देखते हैं कि यदि आप तीन साल या चार साल का ग्रेजुएशन का कोई भी कोर्स करते हैं तो उसमें अगर तीन साल में अगर दो साल पढ़ लिए, तीसरे साल एग्जाम नहीं दे पा रहे किसी कारणवश, तो आपकी दो साल की पढ़ाई जो बर्बाद हो जाती थी, कोई सर्टिफिकेट आपको वहाँ से नहीं मिलता था। लेकिन अभी क्या है कि पहले साल आपको पहले साल ही पढ़ेंगे तो आपको यहाँ से सर्टिफिकेट मिल जाएगा, एक साल के बाद ही सर्टिफिकेट मिल जाएगा, दो साल के बाद ही डिप्लोमा मिल जाएगा। अगर तीसरे चौथे साल नहीं पढ़ पाते तो भी आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। और चार साल का अगर कोर्स है तो अगर तीन साल पढ़ चुके हैं, चौथा चौथे साल में अगर सेमेस्टर का पेपर नहीं दे पा रहे हैं, सिक्स सेमेस्टर आप पहले दे चुके हैं, तो उसमें भी आपको पहले साल के लिए सर्टिफिकेट, दो साल के बाद डिप्लोमा और तीन से चार साल आप पूरा कर लेते हैं तो आपको डिग्री वहाँ से मिल जाएगी। तो ये बहुत बड़ा बदलाव है शिक्षा नीति में। नेक्स्ट हम देखते हैं, स्कूली शिक्षा में बदलाव, स्कूली शिक्षा में क्या बदलाव किया गया है ये भी हम देखेंगे डिटेल में। स्कूल शिक्षा की सचिव ने स्कूलों को लेकर किए गए बदलाव की जानकारी दी। उन्होंने बताया कि छः से नौ वर्ष के जो बच्चे आमतौर पर एक से तीन क्लास में होते हैं उनके लिए नेशनल मिशन शुरू किया जाएगा ताकि बच्चे बुनियादी साक्षरता और न्यूमेरेसी को समझ सकें। स्कूली शिक्षा के लिए खास करिकुलर five plus three plus three plus four लागू किया गया है। इसके तहत तीन से छः साल का बच्चा एक ही तरीके से पढ़ाई करेगा ताकि उसकी फाउंडेशन लिटरेसी और न्यूमेरेसी को बढ़ाया जा सके। इसके बाद मिडिल स्कूल यानी कि छः से आठ कक्षा में सब्जेक्ट का इंट्रोडक्शन कराया जाएगा। Physics के साथ फैशन की पढ़ाई करने की भी इजाज़त होगी। कक्षा छः से ही बच्चों को कोडिंग सिखाई जाएगी। तो ये स्कूली शिक्षा में बदलाव था। इसी तरह की और भी डिटेल हम देखते हैं। हम रिसर्च में क्या बदलाव किया गया है इसके बारे में भी हम देखते हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया गया कि जो रिसर्च में जाना चाहते हैं उनके लिए चार साल का चार साल का डिग्री प्रोग्राम होगा, जबकि जो लोग नौकरी में जाना चाहते हैं वो तीन साल का ही डिग्री प्रोग्राम करेंगे। यानी कि यदि आप ग्रेजुएशन करते हैं तीन साल या चार साल का, तो जो तीन साल का करेंगे वो आगे की पढ़ाई आप नहीं कर पाएंगे। तीन नौकरी करने वालों के लिए तीन साल का डिग्री प्रोग्राम करेंगे और जो आगे की यानी कि रिसर्च में जाना चाहते हैं ग्रेजुएशन के बाद वो चार साल का डिग्री का कोर्स करेंगे। लेकिन जो रिसर्च में जाना चाहते हैं वो केवल वो एक साल के एमए के साथ चार साल के डिग्री प्रोग्राम के बाद पीएचडी कर सकते हैं। ये इसके लिए एमफिल की ज़रूरत नहीं होगी। पहले आप एमए के बाद एमफिल करते थे, फिर पीएचडी करते थे। अब एमफिल आपका खत्म हो गया है और टेंथ प्लस टू का भी सिस्टम खत्म हो गया है। हाई स्कूल में बोर्ड के एग्जाम नहीं देने होंगे, डायरेक्ट आपको इंटर में बोर्ड के एग्जाम देने होंगे। तो ये सभी थे नई शिक्षा नीति में बदलाव। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।